लास्ट एपिसोड में हमने देखा था मार्शल जीलांग टैंशन से ज्यादा कुछ नहीं होते हैं। इसके बाद मोटू टैंशन से कहा था मार्शल जीलांग हमारी क्रेडिट ले गए। इस पर टैंशन उसे टैंग सेक्ट का लीडर पोजीशन को ऑफर दिया था। तभी मोटू कहता है बस मुझे टाइम मिले तो मैं चाहूंगा कि मैं भाईशांग के साथ कल्टीवेशन करूं। यह सुनकर के भाईशांग शर्मा जाते हैं। उसके बाद मोटू नींग रोंग रोंग और ऑस्कर को चीरते हुए कहता है मुझे उनसे जलन होती है जो लोग एक साथ रहते हैं। इस पर यह सब लोग हंसने लगते हैं और आगे बढ़ जाते हैं। इसके बाद हमें आज का दिन का सीन दिखाते हैं जहां पर हम टियांडो आर्मी का मार्शल जीलांग को देखते हैं। वहां पर एक सैनिक उनसे कहता है कि आप शांत हो जाए, हम लोग कुछ ऐसे डिफेंस करेंगे कि यह सारे लोग मारे जाएंगे। जिसके बाद स्पिरिट मास्टर को यह समझ में नहीं आएगा हम लोग कौन सा टेक्निक का इस्तेमाल कर रहे हैं। इस पर मार्शल जीलांग कहते हैं टेंशन को हल्के में मत लो, उसके पास कई सारे लोग का सपोर्ट है। इस पर वो सोल्जर कहता है कि आप फिर भी शांत रहिए। इस पर मार्शल जीलांग वहां से जाते हुए कहते हैं कि ठीक है, तुम भी एक नॉर्मल रिएक्ट करो और शांत रहो। वही हम देखते हैं कि मधुमक्खियां इनके ऊपर नजर रख रही होती है। जिसके बाद यह सारे मधुमक्खियां अपनी सेक्ट लीडर को सारी बातें बताने के लिए उसके पास जाने लगती है। जिसके बाद मधुमक्खी की सेक्ट लीडर कहते हैं बीबी डोंग का फैसला सही था और इतने दिनों के बाद मुझे उनकी कमजोरी मिल गए हैं। जिसके बाद वो बीबी डोंग को इन्फॉर्म करने के लिए अपनी एक मधुमक्खी को भेज देती है। जिसके बाद हम देखते हैं कि वो मधुमक्खी बीबी डोंग के पास आकर के कहती है हमारी चिप ने आपके लिए एक लेटर भेजा है। इसके बाद हमारा सीन शिफ्ट होकर के अगले दिन पर आता है जहां पर हम देखते हैं कि तियांडो आर्मी जंग के लिए पूरी तरह से तैयार हो गई है। वही हम देखते हैं कि सभी लोग अपने अपने सेट के साथ आए होते हैं। इसमें ओल्ड बर्ड, निंग रोंग रोंग की फैमिली और भी लोग आए होते हैं। तभी वहां पर मार्शल जीलांग आ जाते हैं और वही डीन पॉइजन मास्टर के साथ में जिवू और बाकी के श्रेक डेविल्स होते हैं। इसके बाद हमें एम्परर जुभेंग को दिखाते हैं जिनके साथ में ग्रैंड मास्टर और टैंशन होते हैं। इस पर सुबैंग अपनी सेना से कहता है मुझे पता है कि तुम्हें से कई सारे लोगों ने अपनी फैमिली और अपने घर को खोया है, इसलिए आज हम लोग यहाँ पर इकट्ठा हुए हैं ताकि हुहान एम्पायर को यह पता चल सके हम लोग हार नहीं मानेंगे और अपने घर, अपने परिवार को बचाने के लिए अपने पूरे कंट्री को प्रोटेक्ट करेंगे। इसके बाद वो आखिरी में कहते हैं कि टियांडो आर्मी जरूर जीतेगी। इस पर के पूरी की पूरी सेना कॉन्फिडेंस से कहते हैं कि टियांडो आर्मी जरूर जीतेगी। इस पर एम्परर सुबैंग अपनी सेना को आगे बढ़ने का आदेश देता है। तभी उनकी सेना आगे बढ़ने लगती है। इसके बाद हमें जेलिंग पास का सीन दिखाया जाता है जहां पर हम देखते हैं कि हुहान एम्पायर की सेना भी पूरी तरह से रेडी हो गई है।
वही उनकी सेना में एलिफेंट सेक्ट के कई सारे एलिफेंट्स होते हैं। इसके पीछे हुहान एम्पायर सॉर्ड सेक्ट भी आ रहा होता है। तभी ड्रैगन मास्टर भी वहां पर एंट्री मारता है। उसके बाद वहां पर बाकी सेक्ट भी पहुंच जाते हैं। वही हम देखते हैं कि बीबी डोंग इन पूरी की पूरी सेना को लीड कर रही होती है। तभी एलिफेंट सेक्ट की लीडर कहता है, फाइनली अब मैं जल्द ही फेमस हो जाऊंगा। लेकिन यह इतनी जोश में है, इसको यह नहीं पता होगा कि पहले यही मरेगा, उसके बाद इसकी हालत तो कुत्ते की जैसा हो जाएगा। इसके बाद हम बीबी डोंग को देखते हैं और वो पूरी सेना से कहती है कि हम लोगों को एंजल गॉड की कृपा है और हमारे सामने कोई भी एनिमेटिक नहीं पाएगा, इसलिए आने वाली दिनों में यह जगह भी हमारा हो जाएगा। लेकिन जो भी हमें ऐसा करने से रोकेगा हम उसे बिना दया के मार देंगे। यह सुनकर के हुहान एम्पायर की सेना कहने लगती है कि हम उसे दया के बिना मार देंगे, हम उसे दया के बिना मार देंगे। जिसके बाद हमें सारे एल्डर का सीन दिखाते हैं। यह देख करके ऐसा लग रहा होता है कि यह लोग टियांदो आर्मी आने का इंतजाम कर रहे हैं। वही बीबी डोंग को देख करके ऐसा लगता है कि वो जरूर कुछ ना कुछ प्लान कर रही है। तभी हम देखते हैं कि वहाँ पर पूरी की पूरी तियांडो आर्मी पहुँच जाते हैं। यह लोग इतना ज्यादा होती है कि इन लोग के चलने से वो पूरी जगह पूरी तरह से कांप रही होती है। जिसके बाद यह लोग बैटल के लिए एक पैटर्न में लगने लगते हैं। वही श्रेक डेविल्स भी इस जगह पर पहुंच जाते हैं। तभी टैंक्शन अपना टांग सेक्ट को आदेश देता है। इस पर पूरी की पूरी टांग आर्मी अपनी क्रॉसबो को रीलोड कर लेते हैं। वही एम्परर सुबैंग इन सारी चीजों को देख रही होती है। जिसके बाद मार्शल जीलांग आदेश देते हैं कि पैटर्न में रहते हुए लड़ने के लिए तैयार हो जाओ। इस पर बीबी डोंग भी अपनी फ्रंट लाइन को अटैक करने के लिए रेडी करवा देती है। इसके बाद वो फ्रंट लाइन पूरी तरह से रेडी होने लगती है। जिसके बाद दोनों ही एम्पायर के आर्मी लड़ने के लिए रेडी होते हैं। और यहाँ पर हमारा पार्ट दो एंड होता है। अगर आप लोग को वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना ना भूलें।